नमस्कार दोस्तों और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, खबर ये निकल के आ रही थी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग R O R O re exam, U P P C S और अन्य जो परीक्षाएँ पोस्टपोन हुई हैं, साथ ही साथ जो परीक्षाएँ अभी करवाई जानी हैं उसको लेकर एक एग्जामिनेशन कैलेंडर जारी करने जा रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन कैलेंडर को लेकर फिलहाल एक नई अपडेट आई है और अपडेट यहाँ पर यह निकल के आ रही है कि अभी जब तक क्वेश्चन पेपर्स की सुरक्षा के लिए सारे पुख्ता प्रबंध नहीं कर लिए जाते हैं तब तक एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं लिखा गया है कि प्रश्नपत्रों की सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता होने के बाद ही तय होगी परीक्षा तिथि। निरस्त और स्थगित परीक्षाओं की नई तिथियाँ घोषित होने में लग सकता है समय। यानी कि अभी ये जो आर ओ आर ओ रे एग्जाम हो या फिर यू पी पी सी एस हो या फिर अन्य कोई भी परीक्षा हो जो कि पोस्टपोन की गई है, तो इन सभी परीक्षाओं की एग्ज़ाम डेट आने में अभी समय लगेगा। और साथ ही साथ जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है उसके भी जारी होने की अभी फ़िलहाल तो कोई संभावना प्रतीत नहीं हो रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो खबर निकल के सामने आ रही है वो ये बता रही है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के वर्ष 2024 के कैलेंडर में एक परीक्षा निरस्त यानी कि आर ओ आर ओ के बारे में बात हो रही है और पाँच परीक्षाएँ स्थगित होने के बाद आयोग के लिए अब क्वेश्चन पेपर की सुरक्षा ही प्राथमिकता है। प्रश्न पत्रों की सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था होने के बाद ही आयोग निरस्त और स्थगित की गई परीक्षाओं की नई तिथियाँ घोषित करेगा। यानी कि फ़िलहाल अभी जो क्वेश्चन पेपर हैं उसकी जो सिक्योरिटी है ये अभी सबसे प्रायोरिटी में है आयोग के, और अभी जो आपका नया एग्जाम कैलेंडर आने वाला था उसके आने में भी समय लगेगा। बात करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको पता ही है कि आर ओ आर ओ का जो पेपर है वो रद्द हो चुका है और साथ ही साथ इसी वजह से यानी कि जो क्वेश्चन पेपर में जो पेपर लीक हुआ उसमें जो पकड़े गए हैं नकल माफिया, तो उनसे जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक आर ओ आर ओ का जो पेपर लीक हुआ था आपने देखा कि ये दो लेवल से लीक हुआ। मतलब क्वेश्चन पेपर तो 10 तारीख को ही राजू नारायण मिश्रा ने बताया था कि उसे मिल गया था बिहार के किसी सुभाष नाम के व्यक्ति से। इसके बाद उसने क्रॉस वेरिफिकेशन करवाने के लिए, आपको याद होगा कि ये न्यूज़ भी आई थी कि प्रयागराज के परीक्षा केंद्र बिशप जॉनसन गर्ल्स विंग से आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्नपत्र लीक होने का भी खुलासा किया गया और इस खुलासे के बाद अब परीक्षा केंद्रों के निर्धारण की प्रक्रिया में भी बदलाव किए जाने की तैयारी है। साथ ही साथ ये भी है कि प्रश्नपत्रों की सुरक्षा को लेकर आयोग कुछ महत्वपूर्ण कदम उठा सकता है। एक डिजिटल लॉक वाला बॉक्स बनेगा और इसको तैयार कराने की योजना बन रही है। इसमें क्या होगा कि क्वेश्चन पेपर पूरी तरह से सुरक्षित रहना चाहिए। केवल आयोग के परीक्षा नियंत्रक के पास ही इस डिजिटल लॉक वाले बॉक्स का कोड नंबर होगा। ये बक्से जब परीक्षा केंद्रों में पहुँच जाएँगे तब परीक्षा नियंत्रक की ओर से कोड नंबर बताए जाने पर केंद्रों में बक्से खोले जाएँगे। मतलब ये है कि फाइनली इसमें परीक्षा नियंत्रक जब तक कोड बताएँगे नहीं तब तक ये बॉक्स खुल नहीं सकते हैं। आयोग ने फिलहाल तो पीसीएस प्री के बाद 22 मार्च को जो स्टाफ नर्स की परीक्षा थी और इसके अलावा 7 अप्रैल को प्रस्तावित नगर सहायक नगर नियोजक प्रारंभिक परीक्षा, 9 अप्रैल को प्रस्तावित अपर निजी सचिव परीक्षा शॉर्ट हैंड टाइपिंग और 24 अप्रैल को प्रस्तावित स्टाफ नर्स एलोपैथी मुख्य परीक्षा भी स्थगित कर दी थी। तो आयोग के सूत्रों का कहना है कि जब तक प्रश्न पत्रों की सुरक्षा को लेकर उचित प्रबंध नहीं कर लिए जाते तब तक नई तिथि घोषित किए जाने की उम्मीद कम है। तो फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर जो एग्ज़ाम कैलेंडर को लेकर बात चल रही थी कि एक दो दिन में आ जाएगा, सोशल मीडिया में इस बात की चर्चा चल रही थी, तो उस पर भी एक विराम लग गया है कि जब तक मतलब ये सारी तैयारियाँ नहीं हो जाएंगी तब तक नई डेट्स डिक्लेयर नहीं की जाएंगी। और फिलहाल आपको पता ही है कि यूपी पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा 2024 को स्थगित करना पड़ा था, जो अब जुलाई में संभावित है, लेकिन इसकी भी संभावना अब कम है कि जुलाई में ये परीक्षा हो पाएगी। तो फिलहाल फ्रेंड्स यहाँ पर खबर निकल के आ रही है कि जिस तरीके से आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा की दोनों पालियों में परीक्षा से पहले व्हाट्सएप पर पेपर वायरल हुए थे, उनसे आगामी परीक्षाओं में प्रश्न पत्रों की सुरक्षा को लेकर आयोग के लिए चुनौती बढ़ गई है। तो अब सबसे पहले आयोग इसी पर काम कर रहा है कि जो क्वेश्चन पेपर हैं उनकी सिक्योरिटी तय हो, उसके बाद ही परीक्षाओं की तिथि घोषित की जाए और उसके बाद ही परीक्षाएं हों। यानी कि अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं R O R O exam के बारे में, यूपी पीसीएस परीक्षा के बारे में और अन्य जो परीक्षाएं पोस्टपोन हुई हैं और जो होने वाली हैं, तो उनमें अभी आपको थोड़ा समय लगेगा और निश्चित रूप से इसमें कितना समय लगेगा इसके बारे में तो कोई जानकारी नहीं है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि आगामी चार पाँच महीने तक ये परीक्षाएं शायद आयोजित ना हो पाएँ, क्योंकि कई सारे टेक्निकल तरीके से यहाँ पर तैयारी करनी है, बहुत सारे लूप होल्स हैं उनको बंद करने हैं और इसमें वक्त लगना बिल्कुल लाजमी है। आगे बढ़ते friends, army public school old cantt Prayagraj से वैकेंसी आई हुई है और इसमें जो वैकेंसी है वो PGT mathematics, physics, chemistry, biology, English, computer science, physical education और कॉमर्स की है। टीजीटी में सोशल साइंस और इंग्लिश की वैकेंसी है। तो जो अभ्यर्थी हैं वो जो यहाँ पर वेबसाइट है W W W dot A P S old cantt A L D dot in पर जाकर एप्लीकेशन फार्म को डाउनलोड कर लें। एप्लीकेशन फार्म का ये फॉर्मेट आप देख पा रहे होंगे, तो ये एप्लीकेशन फार्म आपको डाउनलोड कर लेना है और इसके बाद इसको बहुत ही अच्छे तरीके से, मतलब जो भी जानकारियाँ इसमें मांगी गई हैं सारी जानकारियों को आप इसमें आ, सही तरीके से इसको भरें और सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको लगाना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है कि सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको लगाना पड़ेगा जो कि नॉन रिफंडेबल होगा। और ये किसके फेवर में रहेगा, तो ये रहेगा Army public school old cantt Prayagraj, payable at Prayagraj के फेवर में आपको बनाना पड़ेगा। और इसके बाद जो अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट होंगे उनको बुलाया जाएगा किसके लिए, इंटरव्यू के लिए। तो school management reserve all rights of selection and rejection and no application will be accepted. अगर आप ईमेल से या कोई फॉर्म भेजते हैं तो ये एक्सेप्ट नहीं होगा। आपको जो फॉर्म भेजना है तो वो फॉर्म आप जो है रजिस्टर्ड मतलब रजिस्ट्री से या फिर स्पीड पोस्ट से ही आप भेजें, ठीक है। और इसके लिए जो लास्ट डेट है वो चौदह मई है, आप देख सकते हैं। और फिलहाल नो टी ए डी ए, मतलब कोई भी टी ए डी ए आपको नहीं मिलेगा। Address for submission principal army school, तो ये आपका एड्रेस दिया गया है कि आप कहाँ पर अपना फॉर्म भेजेंगे। तो फॉर्म भेजिएगा principal army public school old cantt Prayagraj, pin two one one zero zero four. Salary जो मिलेगी आपको as per A W E S rules के मुताबिक मिलेगी। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। बाकी जानकारी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। और फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे, चलेंगे अगली खबर पे। कार्यालय सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश की ओर से एक विज्ञप्ति प्रकाशित की गई है कि राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2024 का जो रिजल्ट है ये 23 अप्रैल को डिक्लेयर कर दिया गया है। और जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो अपना परिणाम 25 अप्रैल दोपहर से जो वेबसाइट है E N T D A T A dot co dot in के माध्यम से देख सकते हैं, उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। और ये परीक्षाफल जो है वो 5 मई तक उपलब्ध रहेगा। परिषदीय विद्यालय अब सुबह साढ़े सात बजे से खुलेंगे। तो प्रदेश में कक्षा एक से आठ के परिषदीय व मान्यता प्राप्त विद्यालयों का समय बदल दिया गया है। इसके अनुसार सभी विद्यालय सुबह साढ़े सात बजे से दोपहर एक बजे तक चलेंगे। बेसिक शिक्षा विभाग के विशेष सचिव यतीन्द्र कुमार ने बेसिक शिक्षा निदेशक को भेजे पत्र में इसका अनुपालन सुनिश्चित करने को कहा है। अभी जो विद्यालय का टाइमिंग है वो सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक है। तो भीषण गर्मी को देखते हुए शिक्षक और अभिभावक विद्यालयों की जो टाइमिंग थी उसको बदलने की मांग कर रहे थे। तो अभी यहाँ पर क्या है कि आ, मतलब विद्यालयों का समय एक घंटा कम होने से बच्चों को काफ़ी राहत मिलेगी। तो सुबह साढ़े सात बजे से अब जो है टाइमिंग कर दी गई है। और जेईई मेन में दो लड़कियों समेत छप्पन परीक्षार्थियों को हंड्रेड परसेंटाइल आया है। एनटीए ने परीक्षा में से बेस्ट स्कोर के आधार पर मेरिट जारी की। इसी मेरिट के आधार पर इंजीनियरिंग कॉलेजों में मिलेगा दाखिला। तो जेईई मेंस 2024 में छप्पन फिफ्टी सिक्स छात्रों को हंड्रेड परसेंटाइल मिला है और हंड्रेड परसेंटाइल पाने वालों की सूची में दो लड़कियाँ हैं। इनमें एक दिल्ली की सायना सिन्हा, दूसरी कर्नाटक की सानवी जैन है। इसके अलावा हरियाणा स्थित गुरुग्राम के आरव भट्ट और शिवांश नायर, राजस्थान के काफ़ी लंबी सूची है, इनके नाम आप पढ़ सकते हैं। तो इन लोगों ने एनटीए के द्वारा जो परीक्षा हुई थी उसमें जेईई मेंस में सौ परसेंटाइल हासिल किया है। फिलहाल इनकी कड़ी मेहनत को हम लोग सम्मान देते हैं, उसको नमस्कार करते हैं। और फ्रेंड्स अब खबर निकल के आ रही है जौनपुर से। जौनपुर के वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय में उत्तर पुस्तिकाओं में हेराफेरी करना आम बात हो गई है। फार्मेसी प्रथम वर्ष के उन चार छात्रों को भी छप्पन प्रतिशत अंक देकर पास कर दिया गया था, जिन्होंने कापियों में जय श्री राम और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ियों के नाम लिखे थे। विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र को सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी के बाद मामला खुला है और सोमवार को विश्वविद्यालय परिसर में परीक्षा समिति की बैठक में मामले में दो शिक्षक दोषी करार दिए गए। इनके खिलाफ राजभवन पत्र भेजा जाएगा, जल्दी इन्हें कार्यमुक्त किया जाएगा। कुलपति प्रोफेसर वंदना सिंह ने बताया कि गलत मूल्यांकन में फार्मेसी संस्थान के दो शिक्षकों को दोषी पाया गया है, दोनों को कार्यमुक्त करने का निर्णय लिया गया है। तो इस प्रकार से भी अगर मूल्यांकन हो रहा है तो निश्चित रूप से ये जो कार्रवाई हो रही है वो सही ही है, क्योंकि मूल्यांकन सही तरीके से हो ये ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज अपडेट। अब चलते चलते आपको ये बताना चाहेंगे कि आपके पास काफ़ी समय है तो इसका सदुपयोग करिए। सबसे पहले तो ये है कि आप करंट अफेयर अपना अच्छे से तैयार करें, क्योंकि कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो करंट अफेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कई बार ऐसा होता है कि करंट अफेयर अगर आप ठीक से नहीं लगाते हैं तो एक प्रश्न आपकी ज़िंदगी को बना भी सकता है, बिगाड़ भी सकता है। एक ही प्रश्न से आपका सिलेक्शन हो सकता है, आपका सिलेक्शन रुक भी सकता है। तो बेहतर तो यही होगा कि आप पूरी तैयारी करें और नियमित रूप से कम से कम एक घंटे का समय करंट अफेयर को दें। अगर आपके पास अपना करंट अफेयर का नोट्स है तो उसी से पढ़ें, अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप ये जो नोट्स आप देख रहे हैं इस नोट्स को आप तुरंत परचेज कर लें और पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि प्रतियोगिता बहुत ही घनी है और इतना आसान नहीं है किसी भी प्रतियोगिता को अब के ज़माने में क्रैक कर पाना, क्योंकि प्रतियोगियों की संख्या भी बढ़ रही है और प्रतियोगी जो है लगातार मेहनत कर रहे हैं। याद रखिए कि जब आप आराम कर रहे हैं तब भी वो मेहनत कर रहा है जिसका सिलेक्शन होगा। तो अगर सिलेक्शन आपको लेना है तो आपको उससे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इस मैगजीन की खासियत ये होती है कि आपको डे वाइज करंट अफेयर तो दे ही दिए जाते हैं, साथ ही साथ जब मैगजीन का लास्ट पेज आप देखेंगे तो वहाँ पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको देखने को मिल जाते हैं। ये सारे फैक्ट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। तो कुल तीन महीने की ये PDF है, चौथे महीने की जो PDF अप्रैल की है वो रेडी हो रही है, बहुत जल्द ही आपके लिए उसे भी दे दिया जाएगा। तो फिलहाल तो तीन महीने अगर आपके रेडी हैं तो अच्छी बात, नहीं रेडी हैं तो आप फटाफट जो है ये जो PDF है इसको डाउनलोड कर लीजिए। इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट बॉक्स में दे दिया गया है, तो अभी डाउनलोड कर लें और अपनी स्टडी को स्टार्ट करें। याद रखिए आपका करियर सबसे ऊपर है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.